सूरत के डिंडोली इलाके में हत्या और आत्महत्या की घटना से संसनी पती ने पत्नी की हत्या करने के बाद खुद मौत को लगाया गले सूरत शहर के डिंडोली इलाके में हत्या और आत्महत्या की घटना से हर कंप मच गया है बताया जा रहा है कि पती ने पहले पत्नी की हत्या कर दी और फिर खुद ही आत्मा हत्या कर ली इस घटना के बारे में जानकारी दिये जाने पर पुलिस मौके पर पहुँची और तहकीकात शुरू की दिंडोली इलाके के कैलाश नगर में रहने वाले एक परिवार में ये संसनी खेज घटना घटी है युवक ने पत्नी की हत्या कर मौत के घाट उतार दिया और फिर खुद ही आत्मा हत्या कर ली इस घटना के बाद ये जानकारी सामने आई है कि युवक पिछले काफी समय से मानसिक डेप्रेशन में था यही वज़ा रही होगी कि उसने पत्नी की हत्या करने के बाद खुद भी मौत को गले लगा लिया इस घटना को लेकर स्थानिय लोग भी अस्तब्ध रह गए पुलिस मौके पर पहुँची और दोनों के शोग को पोस्ट माटम के लिए स्थानिय सरकारी अस्पताल में ले जाया गया वही माता पिता की मौत से उनके बच्चे अनाथ हो गया है माता पिता की छतर चाया उनके सर से उठ गई है घटना से परिवार में कोहराम मच गया है हालाकि हत्या और आत्महत्या का ठोस कारण पता लगाने के लिए पुलिस ने जाच शुरू की है हुआ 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 है